सरकारी करमचारियों के रवये से परिसान होकर आम आदमी जनता दरबार के माध्यम से अधिकारियों को अपनी समस्या सुनाता है और इस उमीद से कि बड़े अपसर उनकी समस्या को अच्छे से सुनकर उनकी समस्या का समाधान करेंगे लेकिन अक्सर ऐसा होता नहीं है ताजा मामला उत्तर प्रदेश के कानपूर जिले का है जहां जनता दरबार में डियम नेहा सर्मा ने फारियादी को ही जड़ब दिया और पूरा वीडियो सोसल मीडिया पर अब काफी तेजी से वाइरल हो रहा है और यूजर्स ने इस वीडियो को देखकर कहा कि बीपी तो डियम साहिबा का चेक होना चाहिए मामला कानपूर के नर्वल तहसील का बताय जा रहा है जहां जनता दरबार में डियम नेहा सर्मा लोगों की समस्याएं सुन रही थी और वाइरल हो रहे वीडियो के मुताबिक एक बुजर्ग कुछ कागजात दिखाते हुए मैडम से कुछ कहता है तभी डियम साहिबा भड़क जाती है और कहती है बैठो चुप चाप वहाँ जाकर और इतना बीपी का प्राब्लम है तो घर पे रखो इनको वही जनता दरबार में डियम नेह सर्मा द्वारा फरियादी से अभद्र वैवहार करने का वीडियो सोसल मीडिया पर वाइरल हो गया है इसना जाता बादारी मत लिखाओ ठीक है इसना बैठो मापे तुम नी गोल पारे लिए नी गोल पारे लिए पर इसको आपने आया हो एग इसना बीपी का प्रोब्लम है तो घर मेरको इसको एपी